आपका बहुत बहुत स्वागता आज हम बात करेंगा इपल के सेकंड मैच की जो बिंदरा स्टेडियम मोहली में खेला गया कापैस्टी 30,000 जो पंजाब और केकेर के बीच में खेला गया केकेर ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करने का ने लिया पंजाब ने पहले और जितेश शर्मा ने बनाए 21, राजा ने बनाए 16, सेमकर ने 26, सारुखान ने बनाए 11 रन और केकेर ने फिर वैटिंग की, केकेर के जो बल्लेबाज है मंधीप ने बनाए 2 रन चार बोलो में और गुरबाज ने बनाए 22 रन, 16 बोलो में 3-4, 1-6, अंकुल ने बनाए 4 र और नितेश राना ने बनाए 24 रन, 17 बोलो में 3-4, 1-6, रिंकु सिंग ने बनाए 4 रन, 4 बोलो में रसन ने बनाए 35 रन, 19 बोलो में 3-4, 2-6, ठाकूर ने नाबाद बनाए 8 रन, 3 बोलो में 1-6, नारायन ने नाबाद बनाए 7 रन, 2 बोलो में 1-6, और केकेर ने टोटल 14 रन मनाए साथ विक्टखोकर सोला ओवर में और बारिश के कारण यह मैच पंजाब को जीत दर्ज दे दी गई है क्यों मोहाली में बहुत ही तेसे बारिश जो होने चालू होगी थी इस बज़ा से पंजाब को इन साथ रनों से जीत दर्ज दे दी गई है और यह जो सेकंड मैच था पंजाब ने अपने जीत दर्ज कर लिया है आपको हमारी वीडियो कैसे लगी कॉमेंट करके जुरू बताना अच्छी लगी तो लाइक सस्क्राइब कर देना और दोस्तों में शेर जुरू कर देना ठेंक्यू दोस्तों धन्यवाद